असलांगों स्टुएंट्स आज हम स्टार्ट करने लगे हैं मेट्रिक क्लास आखानबोर्ट केमिस्ट्री का सेकंड चेप्टर जो के बुक का हमारे पास चेप्टर नुम्बर टैन है विच इसेड बेस और बेस तो आज़ आखानबोर्ट में चुके हम असलोज वाई चलते हैं तो तीनों हम एसलो के तहते हैं कोवर करेंगे सबसे पहरा एसलो हमारा यानि टॉपिक नमबर वन विच इस कॉंसेट ऑफ एसेड अन बेस का सब टॉपिक नमबर वन दॉपिक नमबर वन ऑफ़के यानि विचिः और वन वह के डिया फोइठ और वम स्प्स्ट एस ऐसलो का सबस्ट के निखते हैं यहां पर आप देखेंगे, हर वो सबस्टेंस, जो डिसोसियेट हो जाए एक्वस सॉलूशन में और हाइडोजन आइन दे सिर्फ डिसोसियेट हो जाना शर्ट नहीं है, में जो रीजन है, में जो ऐसिड होने की वज़ा है वो कहता है कि अगर कोई सबस्टेंस एकवसमेडिय में जाने के पर हाने के पर रहाइगा एसेड़। चलिये सुडिये यहां पर हम एक्जेमबल दे सकते हैं, जुणरल है, हम एक सबस्टेंस है, मेरे पास जिसको मैंने इुप्रेज़ेंट कि है लेखएडिये है, H is hydrogen and A is the negative part of the reagent or the substance जब मैंने इसको aqueous medium में यानी water में dissociate करवाया तो ये जो substance है वो अपने ions में break हो गया, dissociate हो गया और dissociate होने पर उसने मुझे क्या दिया? उसने मुझे hydrogen ion दिया अगर dissociate होने पर वो मुझे hydrogen ion ना देता तो aranius के मताबिक और acid ना होता इसका मतलब है aranius टोटली ये बताना जा रहा है कि जब भी हम aqueous medium के इस्तेमाल करेंगे 12 उसने इस बात बेजोड दिया है aqueous solution में कोई भी substance अगर hydrogen ion dissociate करके देता है तो वो acid क्यलाएगा अब इसकी कुछ examples भी देख लेते हैं ठीक है आईए कुछ examples देखते हैं जिसमें सबसे पहले उससे बताया कि जैसे कि अगर आप HCL की बात करें HCL अभी हमें नहीं बता कि acid है या base है aranius ने कहा कि एक काम करें HCL को aqueous medium में यानी water में डालके देखें कि HCL क्या behavior शो करता है तो जैसी HCL को aqueous medium में डाला गया तो HCL ने H positive आइन दिया और CL negative आइन दिया जिसका मतलब यह हुआ कि aranius ने कहा कि मेरे मताबक अब HCL क्या है HCL एक acid है क्योंकि HCL ने water में जाने के बाद aqueous medium में यानी aqueous solution में water में जाने के बाद HCL ने H positive आइन दिया है और due to H positive आइन it is said to be aranius acid ठीक है क्योंकि यह aranius का concept है कि जब भी कोई चीज पानी में जाने के बाद aqueous medium में हमें H positive आइन देगी तो वो acid के लाएगी यह सिर्व और सिर्व aranius का concept है H positive wine तो इसे कौन से acid का जाएगा तो इस concept के हिसाब से हमारे पास aranius acid का जाएगा हलंके HCL को हम Bronsted Laurie acid भी कह सकते हैं ठीक है लेकिन जो concept में आपको बताना जा रहा हूँ concept यह था उसका सिर्व aqueous medium में यह जब भी बाद aqueous medium के आजाएगी कि aqueous solution किया जाएगी तो हम इसको याद करेंगे हम हमेशा aranius को याद करेंगे आईए चलते हैं बेस की तरफ इस तरह बहुत साइग्जेम्पल है let's take another example H2SO4 हमें नहीं पता इस तरह कि acid भी बेस है रकिन aranius ने कहा कि इसे अगर आप aqueous medium में यानी water में dissociate करवाएंगे तो अगर ये आपको H-positive wine दे दे तो इसका मतलब है ये acid है और अगर H-ion ना दे तो ये acid नहीं कहलाएगा ठीक है तो aranius के मताबिक क्या हुआ H2SO4 भी हमारे पास एक acid निकला क्यूंके H2SO4 ने water में जाने के बाद H-ion आपको dissociate करके दिये है लहाजा H2SO4 को भी aranius ने acid करार दिया इसी तरह H-NO3 है nitric acid है, phosphoric acid है acidic acid है इस तमाम तर acid पानी में जाने के बाद H-positive wine देते है लहाजा इन चारों के चारों या पांच acid जिसके नाम मैंने लिए आपके सामने इन सब को हम aranius acid कह सकते हैं चाहिए वो H-C-L हो, H-NO3 हो या नाइटरिक acid हो hydrochloric acid हो, sulfuric acid हो phosphoric acid हो और आपके पास acetic acid हो उस सब के सब water में जाने के पाद, या एक्वस medium में जाने के पाद H-ion देंगे लिएज़ा उने हम aranius acid कह सकते हैं आईए अब सकते हैं, base की तरफ aranius ने ही base का concept दिया और कहा के हर वो चीज़ हर वो substance हर वो substance जो dissociate हो जाए aqueous solution में same definition, हर वो substance जो dissociate हो जाए aqueous substance में hydrogenine देगा तो वो acid कहलाएगा लेकिन अगर hydroxyline देगा hydroxyline is OH negative ठीक है उसने का हर वो चीज़ जो hydroxyline देगी वो base कहलाएगी और हर वो चीज़ जो h आइन देगी aqueous medium में वो acid कहलाएगी तो आईए देखते हैं, इसकी general equation में आपके समने मनाई है BOH OH is the hydroxyline and B is the positive part of the region of the substance इसको जब मैं aqueous medium यानी water में dissociate करवाया तो यह अपने आइन में dissociate हो गया और dissociation में आप देखें इस दफ़ा H positive आइन नहीं आया इस दफ़ा OH negative आइन आया और जब आपके पास hydroxyl आइन कभी भी किसी भी substance ने dissociation पर water में dissociation पर aqueous medium में dissociation पर अगर किसी substance ने OH आइन दे दिया तो आप कहेंगे यह जो substance है this is called base ठीके students आईए कुछ example लेते हैं इसके लिए भी हम examples में सबसे पहली example में लूँगा NaOH sodium hydroxide अगर sodium hydroxide को मैं aqueous medium में रखूँ यानी अगर sodium hydroxide को मैं water में डाल दूँगा तो sodium hydroxide dissociate हो जाएगा किस में dissociate हो जाएगा Na positive और OH negative तो आप यह देखेंगे कि सर यह जो है हमारे पास एक substance था जिसे हम नहीं जानते थे कि यह base था या acid था लेकिन upon dissociation in water जब मैंने इसे aqueous medium में डाला तो इसने क्या शो किया वो behavior शो किया जो हमें Arrhenius ने बताया था और Arrhenius ने यह बताया था कि अगर कोई species अगर कोई substance आपको OH negative line यानी hydroxy line दे रहा है water में जाने के बाद dissociate होने के बाद अगर आपको कोई hydroxy line दे रहा है तो ultimately वो base कहलाएगा Arrhenius base का concept यह था ठीक है इसी तरीके से मैं दूसी example लेता हूँ for example मेरे पास है calcium hydroxide ठीक है calcium hydroxide को जब मैं aqueous medium यानी water में डालूँगा ठीक है तो calcium hydroxide break हो जाएगा calcium plus two और दो इसमें से निकलेंगे hydroxy line तो आप देखें फिर से आप कहेंगे कि sir यह वापिस इसने definition of aranious को cover किया है और definition of aranious हमें यह कहती है कि जब भी कोई substance aqueous medium में जाने के बाद hydroxy line देगा तो वो base कहलाएगा लहाजा calcium hydroxide भी हमारे पास एक base है तो student इस तरह हमने aranious के acid और base का concept क्लियर किया और SLO में भी यही था कि हम यह पढ़ सके कि aranious ने acid और base को कैसे classify किया क्या concept रखा क्या उसके पीछे उसका idea था यह तमाम तर बात हमने पढ़ी इस SLO के अंदर कि finally हम इसको conclude करते है what does aranious what did aranious said उसने क्या कहा था उसने कहा था कि acid हर वो चीज़ होगी जो aqueous medium में जाने के बाद H positive wine देगी और base हर वो सबसेंस होगा जो aqueous medium में जाने के बाद hydroxyline यानि O H negative wine देगा यहां पर aranious ने concept खतम होता है लेकिन एक बात यहां पर हमारे जहनों में बैठ गई कि इसका मतलब यह हुआ aranious की एक limitation है वो limitation क्या है वो भी boat point of view से बहुत important है और हमारे ऐसे लोगा पार्ट है कि we must know the limitation of aranious concept क्या limitation थी यानि कहां तक मैदूद था aranious का concept तो आप देखें बार-बार में इन्हें एक वर्ड यूज किया कि aqueous medium इसका मतलब without aqueous medium जो aqueous medium लिखा है aqueous solution लिखा है without aqueous medium और aqueous solution और water aranious किसी भी चीज को acid और base डेक्लियर नहीं कर सकता यह उसकी limitation है यानि अगर उससों ऐसी रखके पुछा जाए कि बताएं यह HCL है यह acid है बेस है तो वो हमें क्या कहेगा वो कहेगा इसको पहले water में dissolve करके देखें water में इसको dissociate करके देखें अगर यह dissociate होने पर edge positive iron देगा तो यह acid है और अगर यह dissociate होने पर OH negative देगा तो यह base है इसका मतलब सबसे बड़ी limitation aranious की क्या होगी कि it only applicable on aqueous solution ठीक है यह सिर्व उस्रिव उन substance पे applicable होगा जो aqueous medium में dissociate होते हैं और H ion और OH negative ion देते हैं तो लहाज़ा यह हमारे पास limitation थी aranious की और यह हमारे पास slo में मेंशन है 10.1.4 if I am not wrong तो यहां पर limitation डिसक्स करेंगे तो इंशाला हमें जब इस slo पहाएंगे तो डिटेल में फिर आप से इस बात को अब हम चलते हैं अब हम चलते हैं अपने next slo की जाने 10.1.2 में students हमने ब्रॉंस्टेट लॉरी थी और एक्स्पेंड करना है ठीक है ब्रॉंस्टेट एंड लॉरी देवर तो साइंटिस्ट तो कैमिस्ट ठीक है वन इस डैनिश कैमिस्ट और वन इस English chemist, they both proposed the theory of the acid and base in 1923 अब इनकी थी थी क्या है इसे पहरे हमने आरीनिस थीज़ी पढ़ी आरीनिस रॉरी आरीनिस रॉंसर पढ़ा जिसने बारहा कहा कि एक्वर्स मीटिया में डिसॉल्व करने पर एक्वर्स मीटिया में डिसूसीयट करने पर अगर HI मिल जाए तो वो acid है वो HI मिल जाए तो वो base है अब सबते हैं ब्रॉस्टिय लॉरी की तरफ ब्रॉस्टिय लॉरी इनिस थीज़ी में क्या पेश किया कि acid क्या है और base क्या है आई ये रीट करते है ब्रॉस्टिय ने कहा हर वो चीज acid है हर वो substance molecule हो या आई हो वो acid कलाएगा अगर वो proton को donate करेगा अब यहाँ पर वर्टिंग बड़ी ज़रूरी है समझना donate if a substance donate proton proton का मतलब होता है edge positive ठीकि मैं आपको clear भी कर दूँगा बहुत से बच्चों को जो है convenient होती है कि proton का मतलब proton के अंदर होता है तो यह hydrogen का मतलब proton कैसे हुआ मैं यह बात भी आपको clear कर दूँगा हर वो substance जो donate कर सकता है proton to another substance किसी दूसरे substance को proton donate कर सकता है अब आप देखें इस ते कहीं पर भी aqueous medium का या water का जिकर नहीं किया यानि ब्रॉंस्टिड लॉरी किसी भी substance को acid और base कहने के लिए aqueous medium का सहारा नहीं लेता वो इस बात का सहारा लेता है कि अगर वो substance donate कर सकता है proton तो वो acid है और अगर वो accept करेगा proton तो वो base है बहुत simple सी थियोरी है ठीक है अगर substance accept कर रहा है proton proton यानि edge positive यानि आप ये देखें अब मैंने आपको बताना है proton किसे कहते हैं यहाँ पर लिखावा है proton का मतलब है edge positive ठीक है आप माशालाब मेटर क्लास के students हैं आप ज़ली समझ जाएंगे edge positive itself of one proton ठीक है इसलिए उसने proton का नाम दिया गया है उसको आप edge positive भी कह सकते हैं लगे proton ज्यादा suitable है चुकर इस अपनी ठीक है proton का को donate और proton को accept करना mention किया गया है अगर proton donate कर रहा होगा तो वो acid है अगर proton accept कर रहा होगा तो वो base है proton basically क्या है edge positive ठीक है how it is a proton आप देख सकते हैं student अगर मैं hydrogen की बात करूं तो hydrogen का atomic number और atomic mass वन होता है ठीक है अगर मैं इसके structure ड्रॉग करूँ तो आप देखेंगे nucleus है और orbit है ठीक है यह सिर्फ समझाने के लिए उन बच्चों को जो पच्चे समझ नहीं पात है कि proton का मतलब सार हम तो समझते हैं कि proton nucleus में होता है यह तो पुरा hydrogen है हाइडोजन के पास एक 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 प्रोटोन होता है और अगर आप बात करें हाइडोजन के प्रोटियम की पहले isotopes की जो के 99.9% पाए जाता है उसमें neutron 0 होते हैं तब ही atomic mass 1 है atomic mass is the sum of proton and neutron 1 plus 0 is 1 इसका मतलब यह हुआ इस पूरे structure में अगर आप देखें तो आपके पास एक electron है और एक proton है ठीक है और यह hydrogen का atom है लेकिन जब मैं hydrogen को atom से hydrogen का iron मनाऊंगा तो iron का मतलब आप सब जानते हैं metric class के student के iron का मतलब है और plus का मतलब है कि उसना अपना एक electron दे दिया तो student अगर hydrogen अपना एक electron दे दे मैं यह mention करूँगा इसके पास proton कितने यहाँ पर mention करते हैं proton है hydrogen के पास एक जबके neutron 0 है अब अगर hydrogen आइन बनाएगा तो उसके nucleus में proton तो एक ही है proton एक है neutron 0 है बाहर और्बिट था और्बिट में electron revolve कर रहा था हमने कहा कि student electron loss कर दिया hydrogen और electron loss करने के नतीजे में electron और शेल यहाँ से खतम हो जाएगा और hydrogen बन जाएगा H positive अब यह जो चीज़ है वो कहलाती है H positive अब आप मुझे बताएं यह electron है proton है यह neutron है तो आप कहेंगे यह सर अगर hydrogen atom में से हम electron को remove कर दें और प्लस आइन बना दें तो basically यह प्लस आइन सिर्व और सिर्व प्रोटोन ही तो है लहाजा ब्रॉंस्टेट लॉरी अपने थियोरी में इसको H positive अइन को proton कहा है कि यह एक proton होता है क्यूंके hydrogen के प्लस आइन के अंदर H positive अइन के अंदर ना कोई electron होता है और ना कोई neutron होता है तो एक ही चीज़ होती है उसके अदर और वो होता है single proton therefore we can say that H positive is a proton इस तरह हम H positive को proton कह सकते हैं और यहाँ पर mention already किया हुआ है कि अगर आप कोई substance proton को donate करें यानि इस proton को donate कर दे और in short H positive दे दे किसी दूसरे substance को to another substance तो वो donor जो है जो donate कर रहा है वो acid कहलाएगा और जिसको donate कर रहा है वो यानि जो base होगा वो accept करेगा तो आप यह देखें कि यहाँ पर हम acid और base को simultaneously एक equation में पढ़ सकते हैं कि एक equation में अगर acid किसी को proton donate कर रहा होगा तो उसका proton donate किया होगा वो कोई species या कोई substance accept भी कर रहा होगा लहाँज आईए अब इसकी example पर चलते है proton आपको मैं समझा चुका हूँ कि proton किसे करते हैं अब हम इसकी examples पर जाएंगे और example के थूँ आपको बताएंगे कि कैसे कोई substance acid क्यालाएगा ब्रॉंस्टेट लॉरी और base क्यालाएगा तो आएए देखते हैं मैंने लिए हैं अपने पास HCL मैंने जानता है acid है base है और मैंने reaction होगा तो आप देखें के HCL NH3 को H positive देदेगा और खुद convert हो जाएगा CL negative में तो student यहाँ पर बास समझ नहीं है आपने HCL यहाँ पर HCL था वहाँ जाके क्या बन गया CL इसका मतलब यह हुआ student के HCL में H positive CL negative था HCL ने अपने पास CL negative रखा और H positive donate कर दिया तो आप देखें किस को donate किया H positive donate किया ammonia को और ammonia यहाँ पर NH3 था जैसे उसने H positive accept किया तो यह NH4 positive हो गया जो चार्ज यहाँ से निकलेगा positive वो चार्ज यहाँ पर adjust होगा और जो चार्ज यहाँ पर रहेगा CL पर वो living behind the negative charge on CL वो remain negative रहेगा तो यहाँ सुड़न ने यह देखा कि donor कौन है डोनर है हमारे पास किसका proton का जो donor है donate किया है जिसने वो ही HCL है तो अब मैं ब्रॉंस्ट्रिट लॉरी थियोरी के तहर इसे acid कहूंगा क्योंकि इसने donate किया है और accept किसने किया है ammonia ने accept किया है लहाज़ इसे में base कहूंगा ठीक है student क्योंकि ammonia ने accept किया है किसको proton को कैसे पता चला यहाँ पता चली है हमें product में कि इसने ammonia ने H positive को accept किया तभी तो यह बना लहाज़ एकसेप्टर कौन है accept कर कि क्या बना वो बात की discussion है acceptor कौन है acceptor is the ammonia gas therefore who accept the proton is known as the base and who donates the proton is known as the acid लयाज़ है HCl को मैं acid कहूंगा और NH3 को मैं base कहूंगा इसी तरीके से दूसरी example भी लेते हैं आपनों के सामने और दूसरी example में लेता हूँ HCl and water के लेते हैं देखें आप अगर मैं HCl को water से reaction करवाऊंगा तो यहाँ पर आप देखें गोड़ से फिर से यहाँ पर H positive है CL negative है और अब H positive HCl water को देगा और water बन जाएगा हाइड्रोनियम आइन H3O positive CL negative यहाँ फिर आपने देखा कि H किस ने donate किया है एच positive यह नी proton किस ने donate किया तो आप कहेंगे सर यहाँ पर भी जो H positive था उसका donor HCl था लहाजा वो acid किया है और acceptor कौन है accept किस ने किया है एच positive water ने किया है तो लहाजा water यहाँ पर base किया है ठीक है student हमने acid और base को identify करना है सबसे पहले और acid और base हम identify कर चुके हैं अगर कोई आपसे पूछेगा कि what is bronsted lorry acid and base तो आप अब उसे बता सकेंगे कि sir bronsted lorry acid वो होते हैं तमाम substance जो proton को donate करते हैं और base वो होती है bronsted lorry जो proton को accept करती है example में आपसे पूछ जाएगा तो आप best example आपके सामने मैंने आप मेंचन कर दी है HCL को अब ammonia selection करवाएं तो HCL अपना proton donate कर देगा ammonia को लहाजा HCL is the donor therefore it is said to be acid and ammonia is a acceptor therefore we can say it a base चीक है अब जाते हैं कुछ इसमें और बातें बतानी हैं आपको मैंने वो यह है student कि जब acid अपना H positive iron यानि अपना proton donate कर देता है तो जो remaining of acid होता है remaining of acid मतलब जो बच जाता है acid में से acid क्या है HCL, acid कर जो remaining species है जो बच जाता है उसे हम कहते है conjugate base याद रखीगा student यह कहलाएगा हमारे पास मैं आपे लिख रहा हूँ conjugate base इसी तरह base जब यहां से proton को accept करेगा base जब proton को accept करेगा accept करने के पास जो वो बन जाएगा remaining जो remain रह जाएगा base का वो कहलाता है conjugate acid conjugate acid इसी तरह माँ पर एक्जेंबल देख लें आप लोग हर वो चीज मैं इसकी वो कहलाएगा conjugate हर वो इस पीशी जो accept करने के बाद proton accept करने के बाद बया base जब proton accept कर लेती है उसके नतीजे में जो चीज मनती है वो कहलाती है आपके पास conjugate acid कहलाता है याद रखेगा base हमेशा conjugate acid बनाएगा acid हमेशा conjugate base बनाएगा ठीक है आप मेंचन है clearly conjugate base क्या चीज है conjugate base is a species formed by कैसे form की गई है formed by donating यह तब बना है जब किसने donate किया है acid ने donating proton by an acid और यह है accepting proton by a base जब इस acid ने donate किया है proton उसके नतीजे में जो बना है जो species आपके सामने आई है वो आई है conjugate base और base ने जब proton को accept किया है by accepting a proton by a base the species form is known as conjugate acid अब आपके सवाल यह होगा या तमाम student के सवाल यह हो सकता है कि sir acid से बनने वाले को conjugate base क्यूं कह रहे हैं और base से बनने वाले को conjugate acid क्यूं कहा जा रहा है तो आप देखें ब्रॉंस्टेड लॉरी का जो concept था वो simple था अगर मैं आप से एक लाइन में बूछ हूं तो आभी कहेंगे proton acceptor is base proton donor is acid मैं आलिक भी ज़ता हूं proton donor acid proton proton acceptor base यह दो बातें फाइनली मैं यहां पर ले के आया हूं यह ब्रॉंस्टेड लॉरी को concept है ठीक है student H donor is acid H sorry H negative दिदिया मैंने आपर proton donor is acid proton acceptor is base यह बात ले रहे हैं चले अब जो कि हम पिछले चेप्टर के अंदर चेप्टर 9 में chemical equilibrium बढ़के आ चुके हैं जिसमें हम बता है एक reversible reaction में reactant मिलके product बनाते हैं product मिलके फिर रेक्टर बनाता है तो student आईए उसको डिसस करते हैं previous concepts को जब यह दो reactant मिलेंगे तो product बनेगा इन दो reactant के मिलने में गहुआ से बास सुनीगा मैं ब्रॉंस्टिट लॉजी को मैच करूंगा इन दो product के आपस में react करने में proton donor कौन है? HCL इसलिए इसको acid कर दिया आँखे बंद करके इन दो के react करने में proton acceptor कौन है? water लेहाजा इसको हमने proton acceptor को हमने base कह दिया तो मैं कहूंगा reactant के अंदर acid था HCL base था water ठीक है? क्यूंके जब यह react कर रहे थे तो इन में acceptor था water और donor था HCL लेहाजा donor को तो मैं acid कहता हूं और acceptor को मैं base कहता हूं यह बात देर हो गई अब product बन गया product क्या बना? एक CN negative बना और एक H3O positive बना अब अगर आपसे पूछा जाए कि बेटा यह reversible reaction है इसका backward reaction भी तो follow करेगा अगर backward reaction में react कौन करेगा अभी इस पे ना जाएं कि conjugate acid है, conjugate base है अभी आप देखें यह दो react करेंगे यह दो reacting species हैं जब यह दो react करेंगे तो बच्चों मुझे बताएं इन मेंसे कौन H accept करेगा H positive और कौन H positive डोनेट करेगा तो आप कहेंगे सर जब यह दोनों वापस से यहां जा रहे होंगे न तो CL negative इस से accept करेगा और से बात समझना जब reverse reaction हो रहा होगा तो hydronium mind से edge positive कौन लेगा chlorine लेगा हम क्या कहते हैं जो proton लेता है चुँकि वापस भी तो जाएगा यह reversible reaction है जब hydronium mind proton वापस देगा chlorine को तो donor कौन मना hydronium mind और donor को हम क्या कहते हैं donor को हम acid कहते हैं लहाजा मैंने इसको conjugate acid कहा है और product में जब यह वापस reaction जा रहा होगा reversible reaction जा रहा होगा तो CL जो है वो proton को accept करेगा तब ही तो HCL बनेगा जब CL acceptor है तो मैं क्या कहूंगा acceptor क्या कहलाता है proton acceptor कहलाता है base लहाजा CL negative क्या होगा base इसलिए मैं ऐसे कहूंगा conjugate base हर acid of base को जो आप reaction करवाते हो तो उसके दो pair बनते हैं conjugate acid और conjugate base के तो यह बात आप समझ लें इसको बनेवाज लिख लें mention कर लें कि ब्रॉंस्टेट लॉरी के अंदर जब भी acid donate करेगा और base accept करेगा उसके नतीजे में जो दो result बनेंगे वो conjugate acid और conjugate base होगा जो remaining of acid होगा वो conjugate base होगा ठीक है और जो remaining of base होगा यहीं आफ्टर accepting the proton the remaining is conjugate acid तो इस इस हाओ वी कवर अवर two concepts और जिसमें हमने अपना Arrhenius concept भी clear कवर कर लिया और अपने ब्रॉंस्ट्री लॉरी थियूरी को भी डिटेल में पढ़ लिया है बुक के अतबार से भी और अपने SRO के अतबार से भी अब आप चाहें तो इसको गुग लिट करके अपने तमाम तर जो किरीजें वहल कर सकते हैं और फिर भी किसी बच्चे को कोई सवाल समझ में ना आए या कोई concept उनका remaining रह जाए तो kindly हमें comment box में जरूर mention करें तक के हम आपके उन concepts को दूर करने के लिए एक दुबारा नई वीडियो से आए ठीके students यहां आज की class हम wind up करेंगे जिसमें हमने 10.1.2 और 10.1.3 पढ़ लिया है नेक्स class में इंशालला आपको acid base का last concept विच इस लिविस concept पढ़ाएंगे और इनकी limitation भी discuss करेंगे तब तक के लिए students जालत ने अला हाफिस